अब नमबर आ गया है नेक्स चेप्र रगा इसमें भी मैं पहले कॉंपीटेंसी बेस्ट करवा रहा हूं जो एज एंसी क्यूब जो एस तुमाइस क्वेस्टन या जो एस रिजनी में आएंगे कि आपको हर क्माइट को पंसेप्चुरी समझा कर सकते हो तो देखें स्ट्रेक्टर अपको छोटा सा पहले बता दूं कि किसी भी एटम में एक सेंट्रली लोगेटेग पार्ड है विच फॉल्ड अनुट्रॉंस या रहने के लिए प्रोटोन है तो पी फॉर पॉस्टिव चार्ज या इस प्रोटोन पॉस्टिव पॉस्टिव चार्ज पार्टिकल्स है एंड नूट्रोन है नूट्रोन स्टेंड फॉर नूचार्ज तो यहाँ रहने का तरीका भी है कि पार्टिकल्स पे चार्ज कैसा होता है इसके बाहर शेल्स है और इलेक्ट्रोन्स और इलेक्ट्रोन्स में रिवाल्व करते हैं एरॉंड नूट्रोन्स तो इलेक्ट्रोन्स तो इलेक्ट्रोन्स आर नेगेटिव ली चार्ज्ट तो किसी भी एक्टम के स्ट्रॉक्चर में सेंट्रेल लोकिटिट पार्ट नूट् Atomic particles, protons, positively charged, neutrons, no charge and electrons, negatively charged, positive, no and negative charge. Then इसके बाद दो terms आती हैं जो आपको Atomic Number और Atomic Mass यानिक Mass Number ये बता होने चाहिए and one thing more. आपको 1 to 20 सभी Elements के Symbol, Atomic Number और Electronic Configuration पहले आना चाहिए. Otherwise, you will feel these questions and subsequent questions to be difficult one. तो आपको यादोना चाहिए Hydrogen, Elyum, Lithium, Beryllium, Boron, Carbon, Nitrogen, Oxygen, Fluorine, Neon, Sodium, Magnesium and so on. 20 तक और इसके भी दोनों तरीके से मांगोगर मैं आपसे यह पूछ हूँ. कि Magnesium का Atomic Number कितना? तो आप Answer को 12. तो आप पूछ थरटीन किसका? तो आप Answer को 10 नहीं हूँ. तो यह नाम से नमबर और नमबर से नाम दोनों तरह से आना चाहिए और यह basis है. इवन आप 10th में भी Chemistry करोगे न? तो तब भी आपका यह पार्ट तो स्ट्रॉंग होना ही चाहिए. इसकी Foundation स्ट्रॉंग होनी चाहिए. तब भी आप Chemistry को अच्छे से समझ पाओगे. तो Atom में 3 Sub Atomic Particles है. और Sub Atomic Particles की Position कहा है? वो मैंने बता दिया. इसके बाद था Atomic Number. तो Atomic Number किसी वे Element के Atom की Unique Property है. तो वी से Number of Protons. Number of Protons present inside the Nucleus of an Atom is called Atomic Number. Here. Then what is Mass Number? तो Number of Protons plus Neutrons present inside the Nucleus is called Mass Number. और एक और है. By Virtue of Neutral Nature of Atom. When I say Neutral, it means no any charge. तो By Virtue of Neutral Nature of Atom, Number of Protons must be equal to Number of Electrons. तो किसी भी Atom में जितने Protons होंगे, उतने ही Atom होंगे. इससे हम Atomic Number कहेंगे. और Proton और Neutron के Sum को हम Mass Number कहेंगे. Then उसके बाद किसी भी Element को इसको Atomic Number, Mass Number से Represented करने का एक Conventional तरीका है. अब वो दिरू सीग में. मागला मैंने लिख दिया. Let us say P. 31, 15. तो तो देकिन जो यह है, it stands for symbol, यानि Phosphorus का symbol है P. जो यहां लिखा हुआ है, it is called Subscript. Subscript always represents Atomic Number. Subscript always represents Atomic Number. और जो यहां लिखा हुआ है, it is called Superscript. Superscript always represents Mass Number. तो पहलो तो आपको मैं एक उदा दो, इन Quotions को स्टार्ट करने से पैठे दो कि बहुत important questions हैं, और concept wise समद लो के तो सारे Quotions अंसर करता होगी आप. मैं आपको हर चीज में base सुझा के चलता हूँ, so that आपको Quotions को face करने में problem ना हो. तो किसी भी element के symbol को ऐसा लिखेंगे, जो उपर Superscript है, वो Mass Number represent करेगी, जो यहां Subscript है, यह Atomic Number represent करेगी. अब इस पर question से ही आएगा, कि कोई element X है, let us say X है से लिख लिखिया, यहां लिखे है 37, यहां लिखे है 17, question करेंगे बताऊ, X में कितने protons, कितने electrons, कितने neutrons, यह MCQ में बहुत वाराते है question, और यह समद लो आप. तो X कोई सब यह element है, तो आपको मैंने बताया जो यहां लिखा हुआ है यह atomic number है जो atomic number है वो number of protons है और by neutral nature of atom यही electron है तो आप लिखोगे proton 17, electron 17 क्योंकि यह P plus N है यह P plus N है और यह only P है तो P plus N में से P घटा दोगे तो यह less कर दोगे what we get N तो 37-17 यानी 20 is the number of neutrons तो यह कोशन आप प्रवेर दर लें कि CV element के साथ दो फीदर लिखी हुई हो तो उनका क्या representation है वहां से सब atomic particles की counting proton, electron, neutron कितने हैं यह calculate हो जाता है अब इसके बाद अकर यह समझ आ गया 1 to 20 atomic number याद हो गए अब आपको थोड़ा सा बता दूं के बारे में then we will start with questions कैटायन क्या है positively charged particle कैटायन है और बनेगा कैसे loss of electron से एक example देता हूँ अगर suppose मैं को sodium, atomic number याद हो गया 11, configuration बनाओगे तो वो भी याद हो जाएगा 281 281 का मीन है पहले shell में 2, अधिले shell में 8, next shell में 1, तो K11 इनके shells के दिन ही है तो sodium atom एक electron को loose करेगा और इसके जो electron 11 थे 10 रहे जाएंगे और इस पे charge आजएगा plus 1 minute तो इसे बोलेंगे cation तो आप note कर दो इस बात को वैसे मैंने अपने channel के shots में भी cation और anion पे 2-3 shots बनाए जो आपको 30 seconds के इंदर useful information दे देंगे तो cation is found by loss of one or more electrons जैसे example यह देगा तो cation is positively charged एक और जाम दे इसमें मान लोगा है यह वाला जो अगर na plus 1 है इसे बोलते है monovalent cation, monovalent means single valency वाला अगर suppose मैं लिखो mg plus 2 तो इसे बोलते है divalent cation, अगर suppose मैं लिखते हू al plus 3 तो इसे बोलेंगे trivalent cation, clear तो cation means positive charge, mono, dial, trial, utter लगी जाएगा तो 1, 2, 3 से clear हो जाएगा then है negatively charged तो negatively charge होता है anion और वो बनता है by यह बना है by loss of electron loss of one electron और वो बनेगा gain of electron for example chlorine है, atomic number configuration को याद होना ही चाहिए, यह 287 है, 17 electron वाला यह 8 electron गें करेंगा, plus 1 electron और chloride ion बना देगा, that is 288 हो जाएगा तो ऐसा ion, it is called anion, तो यह anion का example है, तो anion is formed by gain of 1 और more electrons, अगर आपसे को पहे, anion में monovalent anion का example दो, तो CL-1 यह monovalent anion है, अगर oxido O-2 यह divalent है, अगर हो N-3 यह trivalent है, तो इन basics को समझके, अब इन question को start करते हैं, देखें, concept से clear समझके तो चलो, क्योगी competency-based में, अब रटेटाए question नहीं आले, सोच के चल मैं बढ़ेगा, क्या question है, क्या answer होना चाहिए, और this is, जड़ उसकी पकड़ पे होनी चाहिए, so that उस पे सारे answer आप कर सो, देखे, question start करें पहला है, maximum number of electrons in M shell is, तो देखें, इसके तब nucleus के पास जो सबसे पहला shell है, it is K, then L, then M, then O, then P, तो that is shell की naming by convention, K, L, M, N, O, P है, और इसके अंदर, एक और बता जाता हूं आपको, maximum electrons, which can be accommodated in a shell, is given by 2 M square, ये rule याद रखना, maximum electron, which can be accommodated, is 2 M square, where M is the number of shell, position of shell, जैसे इसने काया है, question number 1, maximum number of electrons in M shell, 1, 2, 3, M का number 3 है, तो we will put 2 into 3 square, यानी 18 electrons can be accommodated, तो ये इसका अफ़िर हो जाएगा, तो that is shell number, 1, 2, 3, 4, जो भी होगा, और 2 M square, जो पुट कर दो, N is equal to, जो पुट करोगे, तो maximum number of electrons, which can be accommodated in a given shell, is 2 M square, concept wise, नेक्स देखे, ये विज़ो तो following has same number of proton, electron और neutron, तो इनमें भी अगर आपको atomic number और mass number याद होंगे, तो aluminium लिखा जाता है, 27, 30, तो अब्यस है, इनके the difference 14 है, तो ये तो answer को नहीं सकता, then magnesium को लिखा जाता है, 24, 12, तो आप देखे, 12 proton, 12 electron और इनका difference भी 12, तो इसका मतलब answer ये बनेगा, same number of proton, electron, neutron इसमें बनेगा, fast force मैंने अभी पता है, लिखा जाता है, 31, 15, 15 proton, 15 electron, but उनका difference तो 16 है, तो वो कहारा है, same number of proton, electron, neutron, ये भी नहीं हो सकता, similar इस ये लिखा जाता, 35, 17, ये 37, 17, तो इसके अंदर में difference 18 बनेगा, ये भी नहीं हो सकता, तो answer is magnesium, because magnesium is atomic number, 12, number of proton, 12, number of electron, 12, 24 minus 12 is also 12, therefore proton, electron and neutrons are equal in number, ये इसा answer है, next, how many protons and electrons, protons and electrons are there in Ca plus 2 ion, option आप गिरिद गया, proton, electron, इतने इतने, इतने, ये जाए, तो पहले आप समझे लिए, calcium बना कैसे है, तो calcium किसका example है, divalent cation का, तो divalent cation बनेगा कैसे, by loss of 2 electrons, तो अगर मानलों मैं इसको लिखूँगा, तो calcium, मैं इसे लिखूँगा 2882, क्योंकि atom in number 20 है, जब यहां से इसका calcium ion बनेगा, Ca plus 2 बनेगा, तो ये रह रहेगा 288, क्यों? क्योंकि इसने 2 electron lose किये है, अब ये कहरा question, proton और electron, हम चेक करें, proton electron equal, तो ion में तो equal वैसे भी नहीं होते, ये नहीं हो सकता, 20 and 22, electron दो lose किये है, इससे ज़्यादा हो नहीं सकता, ion में दोनों same, ये हो नहीं सकते, तो आप इसे अगर जहां से देखोगे, क्योंकि यहां से यहां आने में, nucleus पे कोई change नहीं आया, तो proton तो same रहेंगे, बट, electrons दो lose कर दिये, तो 18 और electron ये वला, तो इसका मतलर इसकी option और है, याद रखना, किसी की atom का, ion बनने में, nucleus remains untouched, और number of proton remains untouched, वो same रहेगा, बट, electrons आएंगे, यद जाएंगे, उसका change रहेगा, तो आप इससे इस aspect में सोचोगे, तो question का answer, easily कर पाओगे, next, which forms a divalent cation, देखेंगे, वैसा question आगा है, जो भी आपको मैंने सुधाया, divalent cation, cation हो, और divalent 2 valence ही वाला हो, तो ये वही बनाएगा, जिसके valence shell में 2 electron होगे, आप configuration बना के देखोगे, जैसे इसके अंदर है divalent cation, इसका बनता है 282, contribution भी आदाना चाहिए, तो ये दो electron lose करेगा, और divalent cation, mg plus 2 बना देगा, तो हमें पहरी option ही, ठीक मिल लई, बट अकर आप oxygen को देखोगे, तो oxygen divalent anion बनाता है, जहां दरना anion divalent, मैंने यहां भी बताया था, divalent anion, helium ये inert gas है, inert gas कुछ भी नहीं बनाता, कोई आयन बनाता ही नहीं, ये inert gas, ये तो वैसे reject हो जाएगा, और chlorine भी non-metal है, ये भी minus 1 वाला, मैंने भी शाहिए बताया था, ये बनाएगा, ये कहना है cation, तो सिरफ single option ये है, जो divalent cation बनाती है, I think concept clear हो रहे होंगे आपको, आप इसको note करके, then think over it, try to learn, और अगर कोई आपके doubts still रहे जाते हैं, तो comment box में जाके जरूर कोचा, बट तभी आप answer कर पाओगे, अगर आप इच एने भी वर्ड को carefully सुनोगे तो, next, which loses 3 electron to form iron, तो देखें, इसने कहा है, which loses, तो जितने metals है ना, जिनके बाहर 1, 2, 3 electrons होते हैं, वही lose करते हैं, non-metal तो एक gain करते हैं, या share करते हैं, याद रखने हैं यह वाली बात भी, metals lose करते हैं, जिनके outermost shell में, यानि valence shell में, 1, 2, या 3 electrons होंगे, वही करेंगे, 3 electron lose करने वाला, इसका तो confugation lithium का, 1 है इसके बाहर, तो यह 3 lose करीं सकता, क्योंकि hydrogen, helium, lithium, atomic number इसका 3 है, atomic number is 3, बटे lose को यह भी करता है, then sodium है, यह भी सिरफ 281 है, तो 1 ही lose करेगा, then calcium है, calcium मैंने बताया था, 2882 यह 2 ही lose करेगा, और अगर आपको aluminium याद हो, तो aluminium है 283, 13, 13, तो यह 3 lose करेगा, इसका मतलब यह वाला कि अगेल आटम है, जो 3 electron lose करेगा, और अपना iron बनाएगा, next दिखें, which has same number of electrons as in oxide आया, अब बताओ कैसे करें इसको, कि same number of electrons as in oxide आया, तो पहले आप oxide को बनना देखेंगो कैसे है, oxygen यह है 2,6, यह 2 electron gain करता है, प्लस 2 electron और oxide आयन बनाके 2,8 बनाता है, तो आप पहले समझ लो, कि oxide आयन में, electrons is equal to 10 है, electrons is equal to 10, तो हम यह देखें, अब इन में से किसके, value से shell में, या total में, 10 electron बनते हैं, तो उसको answer करेंगे, जैसे potassium है, आपको बताऊं, potassium था 2881, यह बन लूस करके यह बना हुआ है, तो यह तो 18, 18 बन रहे हैं यह नहीं, option नहीं हो सकती, then यह magnesium है, यह था 282, यह 2 लूस करके यह रहा होगा, तो अब इस है 10 electron है, magnesium iron में, इसने काए, उतने electron, जतने oxide iron में, तो magnesium में, क्योंकि 2 लूस किया होंगे, तो यह बना होगा, और इस हवाले में, आप देखेंगे, 10 electron जोटल हैं, तो option इस यह, इन्हें आप चेक कर देडीड नहीं हैं, नेक्स्ट है, विच फॉर्म सम्मॉनोविलेंट एनायन, अब एनायन चाहिए, नेग्डिव चाहर्द वाला, वो भी मॉनोविलेंट चाहिए, सिंगल विलेंसी वाला, और सिंगल विलेंसी वाला कब बनेगा, एनायन, जब एक electron गेन होगा, कैसे, यह सिएल है, तो ऑब्विएस है, सिएल जब वन गेन करेगा, मैं यह भी बताया, तो यह मॉनोविलेंट एनायन का एक्जम्पर बन गया, तो यह ही फिट हो गया, हमारे यह आंसर हो गया, बट वट अबट सोडियम, तो सोडियम बनाएगा, यह तो वैसे भी कैटायन है, एनायन है ही नहीं, इसे चाहिए एनायन, सल्फर का गड़ बनाओगे, तो यह बनेगा, सल्फाइड आयन, S-2, यह चाहरा है, मॉनोविलेंट, तो भी नहीं हो सकता, एंद देन कार्बन है, तो कार्बर का तो है 2-4, तो इसका तो किसी भी केस में, मॉनोविलेंट एनायन, बन ही में सकता, तो आप इन कोशन्स को उपन सेर्ट के लिए समयने, next set of questions फिर ऐसे ही आ रहे हैं, बट अगर आप इसे समझेंगे broadly, तभी आप answer कर पाओगे, देखें, next set of questions लेने से पहले, मैं आप से कोहमाब कि, if you are new to my channel, and you want to gain knowledge only, no any entertainment, no any falco की बात, only knowledge चाहिए, तो आप तो आप तेरे चैनल को जुर सब्स्राइब कर लो, और आपको पूरी 9th और 10th की content-based videos, and content-based shots मिलेंगे, और if you want to talk to your school, city, or even district, or even higher than that, तो आपको सबी चीज़ों को conceptually समझ के चलना पड़ेगा, so that आपके माज अच्छे हैं, ताप इसे चैनल को मेरे जरूर सब्स्राइब करने, and continue watching videos, लिया भी 17th ना सलिबस पर कबर कर चुका हूं मैं, but slowly and steadily बाखके सारह सलिबस भी कबर हो जाएगा, तो जैसे मैंने पहले लिए कि आइसोटोप्स और आइसोबार्स ये दो टरम्स क्लियर होनी चाहिए, वैसे इसका कुछ पर तो मैंने अपने atoms and molecules वाली वीडियो में भी दिया हुआ है, बढ़ फिर दोवारा क्योंकि इसके questions या लिंक हो रहे हैं, तो ये आइसोटोप्स और आइसोबार्स की definition पता होनी चाहिए, अगर कोई पूछे definition किया बन मार्क में, तो each and every word has meaning ध्यान रखना, chemistry में कभी आप atom के लिएका molecule, molecule के लिएका compound, compound के लिएका कुछ letter से iron कुछ भी डाल दें, तो मास नहीं मिलते हैं, हर word का specific meaning है, और उसकी according ही मास मिलते हैं, तो specific language होती है, जैसे isotopes का पुछाओगा, तो isotopes are atoms of same element, अडरने करना same element, atoms of same element, having same atomic number, अडरने करना same atomic number को, बट different mass number, ये याद रखना, जैसे सबसे अच्छे exam दों दें, अगर आपको, तो chlorine का 3517 और chlorine का 3717 ये pair of isotopes है, ये तो chlorine करती है, किसी का भी एक्सवाइजर कुछ भी हो, atoms of same element, having same atomic number, बट different mass number, याद रहेगो, and then isopars, isopars are atoms of different elements, different elements having same mass number, बट different atomic number, लेट आस ते मैं एक्जाम्पल मैं ठीट पहूँ, एक मैं लिख दिया एक्स और य है, अगर मैंने यहाँ लिख दिया same, 1717 सपोस, और यहाँ मैं लिख दिया 8 और 9, तो अब की बार मैं ये कह सकता हूँ, कि they are a pair of isopars, because they are atoms of different elements, different मैं लिख दिया एक्स और य रिप्रेसेंट कर दिया है, different elements having same mass number, but different atomic number, आपको मैं लिख पहिचान बता दी है, अब ABCD, X-Visor, उस भी हो, तो इसने करना क्या है, जैसे A और B को देखें, A और B में same mass number, but different atomic number, ये अलग अलग है, ये same है, तो we will say they are a pair of isopars, ये, फिर है COD, आपको मैंने बताया, same atomic number, but different mass number, same atomic number, but different mass number, तो they are a pair of isotopes, तो आप इसे समझ ले, और इसके फिर बहुत सार एक्जामपल है, आपके सालेबस में, hydrogen का है, उसके तीन है, protein, deuterium, pretium, फिर आपका uranium का भी है, तो आपको वो भी सारी याद करने पढ़ेंगे, but for the timing, isotopes क्या है, isobars क्या है, उनके definition, उनने represent कैसे करते हैं, पहचान कैसे करते हैं, वो इस question में contain होगा, और certainly इस पर question आता ही आता है, same atomic number, different mass number, same mass number, different atomic number, ओके, I think clear होगा आपको, next, element X has seven electrons in M shell, find its atomic number, its a valency, and game of element, तो इध्यान लखना, अगर suppose मैं कहा हूँ, KLM, तो obviously K और L भर कर, पूरे completely fit होकर, आये होंगे, तब होगा, अगर मामने मैं कहा हूँ, an element X has three electrons in L shell, अगर three in L shell है, तो K shell पहले बढ़ा होगा, अब देखिए, इसने कहा है, seven in M, इसका मतला K और L, completely fit होँगे, two eight, और इसने कहा M में seven है, तो M में seven है, obviously previously, सारे completely fit होँगे, total हुआ इसका 17, पहला कुछ है, what is the atomic number, so atomic number is 17, answer number one, फिर है, what is its valency, तो बैसके लोगा है, अगर पूछ ले कि बढ़े सा definition of valency, तो definition है, combining capacity of an atom of an element, is called its valency, जैसे इस case में है, two eight seven है, यह non-metal है, तो eight minus seven, यानि one इसकी valency है, यह भी आपको मैंने शायद, इससे पहले बावल चेप्टर में cover करकर दे रखा है, आप उसकी वीडियो वाच कर दो तो, valency, valence electron, valence shell, यह valence shell इसमें clear कर दी हैं पहले, otherwise मैंने बता भी दिया, कि आपनी क्या करना है, बनाना का इंज्यूटिशन, अगर उसके valence shell में, one, two, या three electrons है, तो call it as metal, और metal के case में, valence electron, valency होती है, बट अगर valence electron, four से लेकर seven तक है, four से, four, five, six, seven, call it as non-metal, और non-metal में, valency is equal to eight minus valence electron, इसलिए मैंने अप्लाई किया, eight minus valence electron, due to seven valence electron, it is non-metal, और non-metal में valency कैसे decide होगी, eight minus seven, तो answer number two, और फिर है, name the element, यह दोदो answer होगे, name the element, तो आपको seven, अगर one to two के सारे याद है, तो आपको पता होगा, कि seventeen chlorine का है, name of element is chlorine, तो यह इसका complete answer है, next step, which isotope of uranium, is used to generate electricity, तो देखें, electricity generate करने के लिए, हमारे पास से, तीन तरह के plant होगे, जहांदर में थोड़ा सा बता आता हूँ, क्योंकि अगेन एगी बाप कहूँगा, कि knowledge चाहिए, knowledge, रटा नहीं चाहिए, देखें, यह तो होचा है, thermal power plant, जो thermal power plant, electricity generate करेगा, वो यह तो coal को use करेगा, या फिर CNG use करेगा, thermal means due to heat, यह उते हैं, hydroelectric power plant, वो भी electricity generate करेगा, but due to falling water, जैसे ही बाखणा नंगल डैम है, या बाखणा प्रोजेक्ट है हमारा, बहुत सारे ऐसे हैं, जो falling water से, यानि energy transformation से, तो उसे बोलते हैं, hydroelectric power plant, और तीसरा होता है, nuclear power plant, तो nuclear power plant का बतातो आपको, कि उसके अंदर uranium, या कोई और radioactive element का fission होता है, और fission से energy generate होती है, जो बाद में electricity में convert होके, हमारे घरों में पहुंचती है, तो it is a nuclear power plant, बिच generate electricity, बट अगर इतना सारा कुछ याद ना भी रख सको, बड़ी कुशन तो आपके सालिबस का है, कि which isotope of uranium is used to generate electricity, तो वो है U-235-92, ये isotope of uranium है, जिसमें 92 protons और protons प्रोटोन प्रस न्यूट्रोन 235 है, तो ये इसका fission होता है, इसके fission से energy generate होती है, और जो बाद में electricity में convert होती है, वैसे इसका U-238 लिया है, बट U-238 को यूज नहीं करते, इसको पहले enrich करते हैं, enrichment का process है, आपके syllabus में नहीं है, बट U-235 is used to generate electricity, इसके fission से energy पैदा होती है, next, an element X form, it's a chloride as XCl2, अब देखे, ऐसे कितने भी question है, अगर आपको valency याग नहीं है, जो आप previous chapter में कर चुके हो, तो आपको आपको याद होना चाहिए, जैसे मालब कुछे सोडियम, तो आपको Na plus 1, मैं आपको चुक्छों, आपसे लेकिसे, chloride, आपको Cm minus 1, that is, valency भी याद होनी चाहिए, अदर्वाइज नहीं होते हैं, इसमें करना क्या होता है आपने, आपको anion की valency याद होनी चाहिए, then criss-cross method के उल्टे से, आप cation की valency beside कम लो, cation के valency के बाद फिर formula बना दो, तीन सब्सक्राइब मैं illustrate पर देता हूँ, and I can clear 1000 examples for you, तो आपको समझ लें कैसे होगा, जैसे suppose मैं काया, कोई एक element x है, उसका chloride xCl2 है, तो आपके देखें, Cl minus 1 होता है, और x का 2 रहा होगा, तब ही तो ये 2 आया, हमने का इसका formula, Criss-cross के गुल्टे method से, x here 2 बना दिये इसने, ये तो नहीं पता होना चाहिए, इसके बिना तो हो नहीं सकता, तो ये 2 की figure यहां से आगी होगी, तो यहां से पहले हमने conclude किया, कि x जो है, डाइवेलेंट के टायन है, तो पहले आपने ये जज़ करना है, जब ये ज़़ कर लिया, और उसके बाद, इनकी विलेंस याद होनी चाहिए, अब इसने का, what is the formula of its oxide, तो आपने x प्लस 2 ज़़़ कर लिया, oxide याद होना चाहिए, तो इसका formula बनेगा xo, x का oxide ये बनेगा, then formula of its own nitrate, x आपने ज़़ कर लिया, डाइवेलेंट, nitrate NO3-1 याद होना चाहिए, इनने तो नहीं कर पाऊगे, तो x ये इधर जाएगा, NO3 का whole twice, NO3 का whole twice, ये बनेगा formula, x का nitrate, जैसे माँ में सब्सक्राइब होता ना, तो calcium nitrate ऐसे ही बनता है, क्योंकि calcium divalent है, calcium nitrate, माँ लो, magnesium nitrate होता, तो ऐसे ही बनता, MgNO3 whole twice, क्योंकि ये भी divalent है, तो ऐसे ही बनेगा बनाया है, उसको x कर दिया, then है sulfate, तो sulfate होता है, SO4-2, तो x आपने जज़ कर लिया, plus 2, sulfate आपको याद होना चाहिए, SO4-2, 2 and 2 will nullify each other, and xSO4 is the formula box, it's a sulfate, जैसे calcium sulfate होता, तो CSO4 होता, जैसे ही है, magnesium sulfate होता, तो NKSO4 होता, like this, तो इसके parallel आप सीख सकते हो, ऐसे आपोशन, आपको different books में, यतने भी अच्छी publisher भी books हैं, आपको ऐसे question कहीं मिलेंगे, आप practice करो, और किसी question में कोई practice, कोई दिक्कत है, प्रेट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्टेगा आपको, I am here to help you, आप उसरा question में से, मेरे video में comment कर दो बूश सकते हो, and each and every comment is properly replied, देख, यह वार question हो गया, इसका सारा, और last question ही है, are isotopes of an element chemically similar, explained? तो ध्यान रखना, जैसे मैंने क्लोरीन के दो बगायले, लेकर से इसी वो पकड़ ले, तो question है, यह क्लोरीन के दो isotopes हैं, क्या यह chemically similar हैं, तो इसे explain करो, आपको बताता हूं, यह जिनके valence electron 1 है, उनके property same, जिनके 2 हैं, उनके same, 3 हैं, उनके same, तो obvious है, इसका quantification भी बनेगा 287, इसका भी बनेगा 287, और इसका भी बनेगा 287, दोन में 7 आ रहे हैं, तो इसका chemically same होंगे, correct? और further explain कर सकते हैं, chemical properties entirely depend upon valence electrons, which is same in case of pair of isotopes, तो इसमें दोनों के अंदर electron same होने की बज़े से confidution same है, confidution की बज़े से valence electron same है, valence electron की बज़े से chemical properties same है, तो hence we say, कि isotopes का pair, हमेशा ही chemically identical होगा, क्योंकि number of valence electrons same है, तो इससे आपको यह judgment हो जाती है, कि किसी भी isotopes के pair का chemical properties same क्यों होती है, तो I think, आपको जितना कुछ मैंने करवाया, आपके बहुत useful रहेगा, बहुत beneficial रहेगा, अगर आप इसे मेरे ही according, अगर आप मेरे student बन के चले हो, तो it is much obvious कि आप मेरे according काम करके चलो, and I assure you, आप कहीं पर मात नहीं खा सकते, and you will always excel the others, बातियों से आगे ही निकल के चलोगे, क्योंकि मेरे पास more than 30 years experience है, and I teach with blessings, और मेरे offline classes बनी students मेरे से attached रहते हैं, लिंक रहते हैं, तो likewise आप online पे मेरे से link रहो, attached रहो, so that आपको मैं आपना maximum knowledge deliver कर सकूँ, और वीडियो अच्छी लगे, जरूर जरूर एक अच्छा सौलाई इंटनम, अपने सभी friends को, सभी classmates को वीडियो, जरूर share कर लो, और चैनल लूजा क्लाइस को, subscribe कर लो, so that आपको 9th और 10th, Business Chemistry Mass, मेरे चैनल पे available हो जाए, thank you once again for watching the video,